Dhami आज राजस्थान के दौरे पर है, जहां पर वो BJP प्रत्याशियों के समर्थन में जनसभाएं कर रहे हैं। सीएम धामी ने विराटनगर, सांगानेर और jhotwara में जनसभाएं कर BJP प्रत्याशियों के लिए वोट की अपील की है। jhotwara में Rajyavardhan Singh Rathore के समर्थन में सीएम धामी ने वोट मांगे।
तो मैं प्रधानमंत्री जी का भी धन्यवाद करता हूं कि वो हमारे uttarakhand की इतनी चिंता करते हैं, इतनी चिंता करते हैं कि उनके कारण से उनके कारण से देखिए, जब से वो देश के प्रधानमंत्री बने, हमारा पूरा केदारखंड जिसमें चार धाम है, केदारनाथ जी का पुनर्निर्माण का काम बहुत तेजी से चल रहा है। आप लोग अब केदारनाथ जाएंगे तो आपको पूरा बदला हुआ नजर आएगा। अब एक दो साल बाद बद्रीनाथ जाएंगे तो बद्रीनाथ भी पूरा बदला हुआ नजर आएगा। मास्टर प्लान पर काम चल रहा है बहुत तेजी से। यमुनोत्री, गंगोत्री सब जगह पर हो रहा है। ये केदारनाथ जाने के लिए रोप वे का शिलान्यास हो गया है। रोप वे से अब लोग केदारनाथ जा पाएंगे, हेमकुंड साहब रोप वे से जा पाएंगे। ऋषिकेश से कर्णप्रयाग रेल लाइन जा रही है, अब तेजी से उस पर काम चल रहा है। यानी अनेकों अनेक कार्य, मतलब सड़कों का काम, रोप वे का काम, रोड का काम। पहले लोग जो है जब चारधाम यात्रा पर जाते थे तो बहुत कठिन का यात्रा उनकी होती थी। आप देखिए कितना आसान हो गया यात्रा करना, बहुत आसान, पता ही नहीं लगता ऋषिकेश से बद्रीनाथ पहुंच गए पांच घंटे छह घंटे में। रावत जी, मुझे लोग इतने कह रहे थे, अभी मैं विराटनगर विधानसभा में अभी पावटा में सभा में था तो अनेकों लोग मिले और बड़ा धन्यवाद कर रहे थे, कह रहे थे हम अभी यात्रा करके आए। मैं इंदौर में गया तो वहां भी कई जगह मुझे कई जगह संस्थाओं में जाने का मौका मिला। तो हर जगह मतलब पूरे देश के अंदर लोगों का एक भाव हो गया। जहां केदारखंड हमारा पूरा अब विकास की ओर आगे बढ़ गया। हमारे प्रधानमंत्री जी अभी बारह अक्टूबर को अभी आदि कैलाश चले गए, जौलीकॉम अठारह हजार फुट की हाइट पर। आज तक कोई सामान्य व्यक्ति भी जाने में जहां पर थोड़ा हिचक महसूस करता हो, वहां प्रधानमंत्री जी चले गए और उन्होंने आदि कैलाश और पार्वती कुंड में जाकर जो है पूजन किया और आदि कैलाश पूरी दुनिया के नक्शे पर आ गया कि प्रधानमंत्री जी गए। अगले दिन अमिताभ बच्चन जी ने भी ट्वीट किया उस पर कि आदि कैलाश जो नहीं गया, मैं तो नहीं जा पाया, लेकिन उन्होंने कहा कि आप सबको आदि कैलाश जाना चाहिए। उसके बाद वो गुंजी, बिल्कुल जो हमारा वाइब्रेंट विलेज है, वाइब्रेंट विलेज गुंजी में गए और गुंजी के बाद जागेश्वर गए, जिसको स्कंद पुराण में जिसको जो है एक ज्योतिर्लिंग की आ, मान्यता दी गई है। तो वहां पर भी जो है मास्टर प्लान पर काम हो रहा है पंजी। अभी आप कह रहे थे सोलह मंदिर नहीं, हमने जितने मंदिर हैं अभी जैसे मानसखंड के अंतर्गत आने वाले जितने uttarakhand के अंदर हमारे पौराणिक धार्मिक स्थल हैं उन सभी को चरणबद्ध तरीके से मानसखंड मंदिर माला मिशन के अंतर्गत लिया है। सर्किट पूरा उसका हम बना रहे हैं। एक मंदिर से दूसरे मंदिर को जोड़ने के लिए अच्छे रास्ते बना रहे हैं, सड़कों का चौड़ीकरण कर रहे हैं, उन मंदिरों को जो है अवस्थापना, विद्युत, आवास, सब प्रकार की जो भी व्यवस्थाएं होती हैं वो सारी व्यवस्थाएं हम वहां पर कर रहे हैं। हमने मास्टर प्लान जागेश्वर धाम का भी बना रहे हैं, माँ बाराही का बन रहा है, गोरखनाथ मंदिर का बन रहा है, पूर्णागिरी का बन रहा है, इसी प्रकार से बैद्यनाथ धाम का बन रहा है, हैं, हाट कालिका का बन रहा है, गंगोली हाट में बागनाथ जी का बन रहा है, ऐसे अनेकों स्थान, कैंची धाम का बन रहा है, गोलजू के जितने मंदिर हैं गोलजू सर्किट हम बना रहे हैं। तो जितने भी अभी सोलह मंदिर पहले चरण में लिए हैं, लेकिन हर बार चरणबद्ध तरीके से हम उस पर काम करेंगे।
लखनऊ में एंटी करप्शन की टीम ने नगर निगम के कर्मचारी को घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। नगर निगम जोन दो कार्यालय के भीतर से टीम ने कर्मचारी को आठ हजार रुपए की रिश्वत लेते पकड़ा है। और अब बात uttarakhand में हुए दर्दनाक हादसे की कर लेते हैं। आज सुबह नैनीताल में बड़ा हादसा हुआ है और यहां पर ओखलकांडा के छिड़ाखान में मैक्स गाड़ी खाई में गिर गई है। हादसे में आठ लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है, जबकि तीन लोग घायल हैं। घायलों का अस्पताल में इलाज चल रहा है। मैक्स गाड़ी पटलोट से हल्द्वानी जा रही थी और इसी दौरान ही सुबह करीब सात बजे यह हादसा हो गया। नैनीताल हादसे पर सीएम पुष्कर सिंह धामी ने गहरा दुख जताया है। सीएम धामी ने ईश्वर से दिवंगतों की आत्मा को शांति प्रदान करने की कामना की है। वहीं सीएम ने घायलों के जल्द ठीक होने की बाबा केदार से कामना भी की है।
ये सुबह आज उधर डालकन्या अधोड़ा से गाड़ी आई तो यहाँ आते आते यहीं से डिसबैलेंस होके चलेगी। प्रशासन से गुहार लगाएंगे कि कहीं ना कहीं सड़क की जो ये हालत है ना, दो हज़ार उन्नीस की आपदा के बाद आज तक मलबा एक भी नहीं हटा है। तो मैं प्रशासन से दरख्वास्त लगाऊंगा कि कहने का मतलब थोड़ा सा हमारे रोड की कोरी को काट दिया जाए।
थाना खंशू क्षेत्र में एक दुर्घटना हुई है आज सुबह, जिसमें एक कार सवार जो कुछ सवारियां थी उनकी दुर्घटना हुई है। इसमें ग्यारह लोग थे, ग्यारह में से अब तक जो सूचना मिली है उसके हिसाब से आठ लोगों की डेथ हुई है। ऑन स्पॉट छः लोगों की डेथ हुई थी, दो की जो डेथ है वो शायद हॉस्पिटल के रास्ते में हुई है। तो जो बाकी तीन लोग हैं उनको हॉस्पिटल भेज दिया गया है और रेस्क्यू जो है वो कंप्लीट हो गया।
बद्रीनाथ धाम के कपाट कल शीतकाल के लिए बंद हो रहे हैं। शनिवार को तीन बजकर तैंतीस मिनट पर भगवान बद्री विशाल के कपाट शीतकाल के लिए बंद होंगे। वहीं भगवान बद्री विशाल के मंदिर को दस से पंद्रह क्विंटल फूलों से सजाया जा रहा है। कपाट बंद होने से पहले बद्रीनाथ धाम में तीर्थ यात्रियों का जमावड़ा लगा हुआ है। भारी संख्या में तीर्थ यात्री बद्रीनाथ धाम पहुंच रहे हैं। बताया जा रहा है कि अंतिम दिन दस से बारह हजार तीर्थयात्री बद्रीनाथ धाम के लिए दर्शनों के लिए पहुंच सकते हैं। बद्रीनाथ धाम में अभी अठारह लाख पच्चीस हजार से अधिक तीर्थयात्री दर्शन कर चुके हैं। आगे भी खबरें जारी हैं और रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए। आप बने रहे news eighteen.